देखिए सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के क्वेश्चन है 25 अभी फर्स्ट में, तो सभी लोग जरा ये, ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर चुके हैं, ठीक है, और इनको कैसे सॉल्व करना है, ठीक है, फास्ट भी करना है, मतलब ये नहीं कि केवल क्वेश्चन को देखते रहो बस, पहले देखो उसके बारे में कि क्या कह रहा है, ठीक है। तो देखिए विच रिप्रेजेंट एल्केन, एल्केन का जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus two. अब ये चारों ऑप्शन दिए हैं, कौन सेटिस्फाइड कर रहा है। तो अब देखिए सी फाइव एच एट, यहाँ अगर फाइव रखें तो फाइव टू जा टेन, ट्वेल्व हो जाएगा, तो ये तो हुआ नहीं। सी एट एच सिक्स ये भी नहीं होगा, ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है। इस वाले में देखें सी नाइन है, नाइन तो नाइन टू जा टू और प्लस टू, ठीक है, मतलब ये एटीन प्लस टू ट्वेंटी ये भी नहीं होगा, तो बचा हमारा ये वाला C seven H seven to जा फोर्टीन प्लस टू, तो हमारा हो गया सी सेवन और एच सिक्सटीन। तो ये हमारा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन एल्केन जिसे कहते हैं उसका फार्मूला है, और वो सेटिस्फाइड इसको कर रहा है, इस इंपीरिकल फार्मूला को सेटिस्फाइड कर रहा है, इसलिए करेक्ट ये ऑप्शन होगा। ओके, देखिए अब नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है the decreasing order of their boiling points. Boiling point हमने बताया था, बॉइलिंग पॉइंट का डिक्रीजिंग ऑर्डर, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, अगर एल्केन में वो भी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन हो तो उसका बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या होता है, नॉर्मल का सबसे ज्यादा होगा, नॉर्मल पेंटेन, जैसे जिसे मान लीजिए हमने लिखा है C five, C five, C five H हमने लिख दिया, ठीक है, ट्वेल्व, ये हमारा पेंटेन है। अब इसके तीन आइसोमर होंगे, हमने आपको पहले से बताया था। एक तो नॉर्मल पेंटेन, ये नॉर्मल पेंटेन है, स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन नॉर्मल होता है। इसके बाद आपने क्या किया, चार किए, एक साइड चेन लगा दिया, तो ये हमारा हो गया, ये आइसोपेंटेन हुआ। फिर आपने तीन कार्बन लिखे और तीन कार्बन से एक साइड चेन इधर लगा दिया, एक साइड चेन इधर लगा दिया, ठीक है। तो ये हमारा देखिए ये साइड चेन बढ़ गई, तो सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट बेटा इसका होगा, फिर इसके बाद कम और लास्ट में इसका। जैसे जैसे साइड चेन बढ़ती है, जरा ध्यान से देखो, जैसे जैसे साइड चेन बढ़ेगी वैसे वैसे बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, डिक्रीज होगा। जैसे जैसे साइड चेन बढ़ेगी तो सबसे बॉइलिंग पॉइंट कम इसका होगा, हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट इसका है।
सबसे ज्यादा इसका, फिर सबसे मतलब कम, और लास्ट में ये लोवेस्ट बॉइलिंग पॉइंट। तो साइड चेन इंक्रीज होती है तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, डिक्रीज होता है। जैसे आपने देखा होगा, जैसे पेड़ है तो पेड़ की जो ब्रांच होती है, शाखाएं, वो जल्दी टूट जाती हैं, ठीक है, जड़ की अपेक्षा। तो जैसे जैसे साइड चेन बढ़ेगी वैसे वैसे बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, कम होगा। ध्यान रहे, बॉइलिंग पॉइंट कम किसका होता है, जिसकी साइड चेन ज्यादा होती है उसका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होगा। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, तो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कह रहा है to prepare a pure sample of normal hexane using sodium metal. कभी भी बेटा ध्यान रहे, सोडियम मेटल की बात आए, सोडियम मेटल की बात आए, सोडियम की, ठीक है, और उससे एल्केन बनाया जाए तो वो रिएक्शन वुड्स रिएक्शन होती है। और वुड्स रिएक्शन में देखिए क्या होता है, एल्काइल हैलाइड है, ये एल्काइल हैलाइड, देखिए एल्काइल हैलाइड है, ये हमारा एल्काइल हैलाइड, ये एल्काइल हैलाइड है, जैसे आर एक्स है, ठीक है, एल्काइल हैलाइड होना चाहिए, साथ में सोडियम, और ये हमारा एल्काइल हैलाइड है, और ईथर के प्रेजेंट ड्राई ईथर होना चाहिए, ड्राई ईथर, ये एक्वस भी ना हो, मतलब एक्वस ना हो, ड्राई ईथर हो, ठीक है। अगर एक्वस अगर ये हो जाएगा तो ये NaOH बना देगा, तो रॉन्ग हो जाएगा। वुड्स रिएक्शन में सोडियम होना चाहिए और ड्राई ईथर और ये एल्काइल हैलाइड होना चाहिए, तो टू एन ए एक्स अलग होगा तो बन गया alkane plus two N A X. तो इस वाले के लिए कह रहा कि कौन सा, ये कह रहा है to prepare a pure sample of normal hexane using sodium metal as one of the reactant, the other reactant will be, ठीक है। अब बनाना हमें क्या है, हेक्सेन, हेक्सेन में सिक्स होते हैं, तो जैसे मान लीजिए हेक्सेन में अगर ये तीन, ये थ्री हो, सी थ्री एस सेवन, और ये भी सी थ्री एस सेवन हो, तभी बेटा क्या हो जाएगा, सी सिक्स और एच फोर्टीन आएगा। तो ये हमारा क्या होना चाहिए, C three S seven means normal propyl bromide होना चाहिए, ये होना चाहिए। इसका करेक्ट आंसर ये नॉर्मल प्रोपाइल ब्रोमाइड होना चाहिए, ठीक है, आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड ना हो। ध्यान से देखिए वुड्स रिएक्शन का कॉन्सेप्ट क्या है। नॉर पहला तो ये पहले क्वेश्चन को देखें, कह रहा नॉर्मल हेक्सेन बन रहा, तो नॉर्मल का मतलब ये होता है कि स्ट्रेट चेन होनी चाहिए। और हेक्सेन का इधर देखो बेटा, हेक्सेन का जनरल फार्मूला, ठीक है, उसमें सिक्स कार्बन होनी चाहिए, वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, और कार्बन की वैलेंसी फोर होती है, ये दो हाइड्रोजन यहाँ पे, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, ये दो हाइड्रोजन, ये दो हाइड्रोजन और ये दो हाइड्रोजन, तो ये हमारा हेक्सेन हो गया। ओके, हेक्सेन हुआ वो भी स्ट्रेट चेन, ठीक है बेटा। तो अब हम पहली बात तो आपको ये कैसे मालूम है कि यही होना चाहिए, तो पहला आप ये देखो, नॉर्मल का मतलब होता है कि जो एल्काइल हैलाइड है ये नॉर्मल स्ट्रेट चेन होनी चाहिए। टर्मिनल पे, टर्मिनल पे क्या है, ब्रोमाइड बी आर जोड़ जाए, ठीक है। अगर ये हो गया तो ये अल्काइल हैलाइड है, आर को कहते हैं अल्काइल, ये अल्काइल है और एक्स हैलोजन है, ब्रोमीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है, ठीक है। अब ये हमारा हो प्लस सोडियम है, फिर दो मोल मतलब टू मोल्स इसी के होने चाहिए, एक मोल तो ये हुआ और एक मोल फिर हम इसका ले लें, इसका मोल ले लें और बी आर यहाँ पे, तो to N A B R अलग हो जाएगा और ये सी एच टू यहाँ जाएगा तो नॉर्मल हेक्सेन बन जाएगा, ठीक है। इसमें देखो ये क्यों नहीं हो सकता है, वुड्स रिएक्शन में ये एथाइल ब्रोमाइड है और नॉर्मल ब्यूटाइल ब्रोमाइड है। एथ माने दो कार्बन, एथाइल ब्रोमाइड हो गया और नॉर्मल ब्यूटाइल, नॉर्मल का मतलब चार ये हैं, सी फोर एच नाइन और बी आर. तो आपने पढ़ा होगा कि जो वुड्स रिएक्शन होती है, क्यों, कौन सी रिएक्शन, वुड्स रिएक्शन जो होती है उसमें एल्काइल हैलाइड क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, नहीं तो मिक्सचर बन जाएगा। इधर देखिए ये एल्काइल हैलाइड सेम होना चाहिए ये दोनों, तभी नॉर्मल हेक्सेन बनेगा। अगर ये, अब देखो इन्होंने क्वेश्चन को कैसे घुमा दिया, चार ये मिलके दो छह हो गए, ठीक है, लेकिन नहीं, अगर ये छह हैं तो इसका भी दो मोल लेंगे तो ब्यूटेन भी बन सकता है, इसके टू मोल्स लेंगे तो ये हो जाएगा ऑक्टेन बन सकता है, तो मिक्सचर बनेगा, हेक्सेन भी बन सकता है, ऑक्टेन भी बनेगा और ब्यूटेन बनेगा, लेकिन हमें लाना केवल नॉर्मल हेक्सेन है, तो नॉर्मल हेक्सेन के लिए ये हमारे बेस्ट है एल्काइल हैलाइड। और भूल के कहीं बी आर यहां ना जोड़ दें, नहीं तो दूसरा हो जाएगा। एथाइल क्लोराइड ब्यूटाइल क्लोराइड ये भी नहीं होगा, मेथाइल ब्रोमाइड और नॉर्मल पेंटाइल, तो ये भी, ये सारे जो तीनों हैं वो नॉर्मल हेक्सेन बनाएंगे, लेकिन मिक्सचर होगा, प्योर नॉर्मल जो है हेक्सेन वो इसी से बनेगा। ओके ठीक है, देखिए अब नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है तो ये वुड्स रिएक्शन है। यहाँ पे कह रहा है इन द रिएक्शन अब वही है, एल्काइल हैलाइड ये है, ये भी एल्काइल हैलाइड है, बस अंतर ये है, अंतर ये हो गया अंतर इसमें, इस एल्काइल हैलाइड में यहाँ पे मिसप्रिंट है, ड्राई ईथर होना चाहिए, ड्राई ईथर होना चाहिए, ठीक है। तो ये, ये और ये मिल के क्या हो जाएगा बेटा, ईथेन हो जाएगा, टू एन ए बी आर अलग हो जाएंगे। तो ईथेन तो रिएक्शन वुर्ट्ज़ रिएक्शन है, ये हो गया, ठीक है। एल्डोल कंडेंसेशन नहीं होगी, पर्किन रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है, लेविट रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है। तो हमारा करेक्ट ये है, कभी भी एल्काइल हैलाइड हो उसके टू मोल्स हो, साथ में सोडियम है, ड्राई ईथर के प्रेजेंस हो, तो रिएक्शन का नेम क्या है, वुर्ट्ज़ रिएक्शन, बहुत फेमस रिएक्शन होती है। ओके, अभी बता रहे हैं, इसलिए इस चैप्टर में मोस्ट प्रोबेबल जो है वो हाइड्रोकार्बन के बारे में, वो भी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अब देखिए क्या, फिर वही आ गया, iodo ethane reacts with sodium, iodo ethane alkyl halide है हमारा, एल्काइल हैलाइड है, ठीक है। आइडोमीथेन होता है सी एच थ्री आई, ये आइडोमीथेन है, ठीक है, साथ में सोडियम वर्ड लिखा हुआ, एल्काइल हैलाइड हो, सोडियम वर्ड लिखा है साथ में, फिर उसी के सेम मोल लेंगे क्योंकि वुर्ट्ज़ रिएक्शन में ऑड नंबर वाला नहीं बनता इवन नंबर का, तो क्या हो जाएगा बेटा, ईथेन की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। ईथेन का ये कह रहा है कि इन द, ये कह रहा है आइडो इथेन, आइडो इथेन है, ये तो आइडोमीथेन है, आइडो इथेन हमारा तो सी टू एच फाइव आई और plus two N A plus I C two H five dry ether के प्रेजेंस में, तो ये और ये मिलके क्या हो गया, ब्यूटेन सी फोर और एच टेन, वो आंसर आपके सामने लिखा हुआ है, ये ब्यूटेन की फॉर्मेशन होगी। एल्कीन कभी भी वुर्ट्ज़ रिएक्शन में नहीं बनती, ठीक है। प्रोपेन ऑड नंबर हो गया, पेंटेन ऑड नंबर हुआ, तो ब्यूटेन की फॉर्मेशन होगी, क्योंकि हमारा आइडो इथेन ये सी टू एच फाइव आई है, वुर्ट्ज़ रिएक्शन में इसी की टू मोल्स होने चाहिए, साथ में सोडियम, ठीक है, प्लस फिर ये लिख देते हैं C two H five I two N A I अलग होगा, ठीक है, टू एन ए आई अलग हो जाता है, ये मिला के बचा सी फोर एच टेन, तो ब्यूटेन हो गया। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगर अगला कह रहा which one of the following has maximum stability, stability, और ये देखो ध्यान से, कार्बन पे प्लस है, कार्बन पे अगर प्लस होता है तो उसे क्या कहते हैं, कार्बोकैटायन। कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है तो कार्बोकैटायन, कार्बोकैटायन। कार्बन पे प्लस है तो ये हमारा इस, ये जैसे इस पे प्लस चार्ज है तो ये कोई डिग्री नहीं है, इस पे प्लस चार्ज है, ये वन डिग्री है, ठीक है, और ये भी वन डिग्री, ये कार्बन वन डिग्री, तो कुल मिला के इस कार्बन से एक और दो, ये टू डिग्री कार्बोकैटायन हो गया।
यहाँ पे ये प्लस है, इससे एक कार्बन है, ठीक है, तो ये वन डिग्री हो गया। इसमें देखो एक दो और तीन कार्बन है तो थ्री डिग्री हुआ। तो ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा थ्री डिग्री स्टेबल होता है, तो three degree carbocation most stable है। इस वाले क्वेश्चन का ये आंसर हो गया। तो three degree carbocation more stable होता है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है, in Wurtz reaction the reagent used. Wurtz reaction में रीजेंट कौन यूज होता है? ठीक है, सोडियम एंड ड्राई ईथर सामने लिखा हुआ है, ड्राई ईथर होना चाहिए, सोडियम एंड ड्राई ईथर। तो देखिए ध्यान से देखिएगा, सोडियम, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है, ड्राई ईथर होना चाहिए, ईथर लिख दिया वो मिसप्रिंट है। सोडियम और ड्राई ईथर की प्रेजेंस होना चाहिए, ना तो लिक्विड अमोनिया हो, ना एल्कोहल, ना ये होना चाहिए, ये सारे रॉन्ग हैं। ये भी यहाँ पे ईथर होना चाहिए, हमने इसको करेक्शन कर दिया है, अमोनिया की जगह ड्राई ईथर सोडियम होना चाहिए। वुर्ट्ज़ रिएक्शन में बार बार अभी हमने दो तीन बार बताया हुआ है कि एल्काइल हैलाइड हो, ये एल्काइल हैलाइड है, ठीक है, सोडियम है और साथ में फिर एल्काइल हैलाइड है, और यहाँ पे ड्राई ईथर के प्रेजेंट, ड्राई ईथर के प्रेजेंस है तो ब्यूटेन की फॉर्मेशन होगी। अच्छा एक चीज और है कि यहाँ पे ये देखना है, इधर देखिए वुर्ट्ज़ रिएक्शन बार बार बता रहे हैं, तो वुर्ट्ज़ रिएक्शन में देखिए क्या होता है कि अगर ये हो, मान लीजिए थोड़ा सा, जैसे ये जेई में पूछ लिया गया, वुर्ट्ज़ रिएक्शन की बहुत सी एप्लीकेशन है, और यहाँ पे Cl लिख दिया और यहाँ पे लिख दिया सोडियम, यहाँ लिखा सोडियम और यहाँ लिखा ड्राई ईथर, ड्राई ईथर। तो देखो क्या कॉन्सेप्ट क्या है, जैसे टू एन ए बी आर अलग होता है, टू एन ए बी आर, अब इसमें क्या होगा, एक बेटा एन ए बी आर, एक होगा एन ए सी एल और इसके बीच में बॉन्ड बन जाएगा। ये जेई का क्वेश्चन ऐसे आ गया। ये मतलब ये ध्यान रहे दो हेलोजन हैं बट डिफरेंट हेलोजन है, इसमें हमारे सेम हेलोजन थे, ये हमारे सेम हेलोजन है, ये डिफरेंट हेलोजन है, ठीक है, कैसा भी हो, मतलब अगर मान लीजिए सपोज that ये नहीं आता, इस टाइप का ये है और यहाँ पे बी आर हो और यहाँ पे सी एल हो और यहाँ सोडियम लिख दे एन ए और <clears throat> ड्राई ईथर लिखा हो, ड्राई ईथर वुर्ट्ज़ रिएक्शन का कॉन्सेप्ट है। तो आप क्या करेंगे, ये बी आर और ये सी एल हटा करके इसके बीच में बॉन्ड बना दें, तो ये हमारा रिप्रेजेंटेशन है, बाईसाइक्लिक कंपाउंड बनेगा, ये बाईसाइक्लिक होगा, यहाँ बॉन्ड बनेगा जहाँ हेलोजन है उससे अटैच्ड हो। तो ये वुर्ट्ज़ रिएक्शन की डिफरेंट टाइप की एप्लीकेशन होती है, डिफरेंट एप्लीकेशन है, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, एक एल्काइल हैलाइड होना चाहिए, एक ईथर हो, एक एल्काइल हैलाइड हो, एक ईथर हो, ओके, ठीक है, एक एल-, एल्काइल हैलाइड, एक ड्राई ईथर हो, साथ में सोडियम हो, तो एल्केन के अलावा कोई दूसरा प्रोडक्ट नहीं बनेगा, ठीक है, और वो कार्बन सैचुरेशन फॉर्म में होना चाहिए। ओके, जैसे मान लीजिए डिटेल्स हम थोड़े से और बता दें। डिटेल्स बताने के लिए हमारा देखिए बहुत से कॉन्सेप्ट हैं डिटेल बनाने के लिए। जैसे अभी वुड्स का ही चल रहा है, ये वाले क्वेश्चन को अभी हम डिस्कस करेंगे। सपोज that ये हो बेटा, ये मान लीजिए आपका ये लिखा हुआ है एलाइल ब्रोमाइड, ये एलाइल ब्रोमाइड है, ठीक है। अब यहाँ सोडियम डाल दे, तो ये पहली बात तो हैलोजन देखते हैं वो किस एटमॉस्फेयर में अटैच्ड है। ये हैलोजन सिंगल बॉन्ड से है, मतलब जैसे इसको लिखेंगे C H two double one C H single bond C, यहाँ बी आर है और ये दो हाइड्रोजन है, मतलब ये सिंगल बॉन्ड में होना चाहिए, ये वाला कार्बन सिंगल बॉन्ड में होना चाहिए, उसके बगल में चाहे अनसैचुरेशन हो, तो इसी के टू मोल्स बना देंगे, टू मोल्स बना देंगे। वुड्स रिएक्शन की बात आ रहे हैं तो double one C H single one C H two, फिर बेटा सी एच टू, फिर C H double one C H two, ये फॉर्मेशन ये भी होगा। लेकिन ये हैलोजन यहाँ नहीं अटैच्ड होना चाहिए। अगर ये है C H two double one C H और ये विनाइल ब्रोमाइड है तो इसमें रिएक्शन नहीं होगी, क्योंकि Wurtz reaction free radical reaction होती है, ठीक है। अब तो ये तो हो गया। अब देखिए इस वाले क्वेश्चन का आंसर है फ्रियान ट्वेल्व पेस्टिसाइड है नहीं, सॉल्वेंट नहीं है, लुब्रिकेंट नहीं है, तो रेफ्रिजरेटर में फ्रियान, ठीक है, ट्वेल्व का यूज होता है। ओके, देखिए ये तो खैर याद करना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि alkenes usually show which type of reaction. इधर देखिए एल्कीन कह रहा which type of reaction alkene कैसे, ये अभी दो हज़ार, तो, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी वन में BHU में क्वेश्चन था बेटा कि एल्कीन कैसी रिएक्शन देता है। एल्कीन देता क्या, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। कौन सी देता है? अब यहाँ पे तो इन्होंने केवल एडिशन रिएक्शन कहा है, केवल एडिशन, लेकिन जो BHU में था कि एल्कीन की जो रिएक्शन होगी वो कैसी होगी, इलेक्ट्रोफिलिक, ठीक है, एडिशन रिएक्शन होगी। तो first of all attacking species is electrophile. जैसे मान लीजिए उसमें, उसमें ये था, इसी क्वेश्चन का मॉडिफिकेशन था कि ये रिएक्शन एच एक्स से हो रही है, तो first of all attacking species हमारा क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल, उसके बाद तब न्यूक्लियोफाइल। ट्वेंटी ट्वेंटी वन के BHU में क्वेश्चन था, इसमें केवल सिंपल है, एल्कीन जनरली हमारी रिएक्शन कौन सी देगी, एडिशन। अगर यहाँ इलेक्ट्रोफिलिक लिखा होता, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन तब भी करेक्ट है, एडिशन है तब भी करेक्ट है। दूसरा ये भी कह सकता था कि first of all attacking species क्या था, तो इलेक्ट्रोफाइल होगा, इसलिए इस रिएक्शन को कहते हैं इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, अगला हमारा देखिए क्या है, अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट है प्रोपीन एचबीआर के साथ। अभी हमने जस्ट बताया, अभी जस्ट हमने ये बोला है the propene reacts with HBr to form. Propene का फॉर्मूला प्रोप माने तीन कार्बन होते हैं, ईन है तो डबल बॉन्ड है। अब एचबीआर से रिएक्शन होगी। अब फिर वही पहला तो हम ये देखें कि ये है क्या, देखिए इधर ये हमारा है प्रोपीन मींस एल्कीन है। एल्कीन कैसी रिएक्शन, अभी हमने जस्ट बताया है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो इसका इलेक्ट्रोफाइल क्या है, H plus ion, B R minus, B R minus Markovnikov rule के अकॉर्डिंग बेटा बी आर माइनस यहाँ ऐड होगा और एच इधर ऐड होगा, तो हमारा क्या हो जाएगा टू ब्रोमोप्रोपेन, ये प्रोडक्ट हुआ C H three C H, यहाँ बी आर आ जाएगा और यहाँ पे C H three, Markovnikov rule है तो इसका I P C name one two three two bromopropane two bromopropane, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर ये होगा टू ब्रोमोप्रोपेन। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, अगला कह रहा है ये लिखा हुआ है एल्काइल हैलाइड। ये देखिए एल्काइल हैलाइड है हमारा, एल्काइल हैलाइड है, ये एल्काइल हैलाइड है। पहला तो ये देखा करो ये है क्या, दूसरा यहां पे रब-, ये प्रेजेंस किसकी है, KOH की, वो भी साथ में कैसा है, अल्कोहलिक KOH है। कैसा है, अल्कोहलिक KOH है। जरा ध्यान से देखो भाई, ठीक है। देखिए ये अल्कोहलिक KOH है, अल्कोहलिक से सॉल्वेंट क्या है, अल्कोहल है। सॉल्वेंट बदलने पर CHEMISTRY बदल जाती है। अगर यहाँ अल्कोहलिक KOH ना होता, केवल एक्वस KOH होता, तो इसकी जगह OH आ जाता। अब ये अल्कोहलिक KOH है तो अल्कोहल सॉल्वेंट इसका अल्कोहल है। अल्कोहल, अल्कोहल क्या होता है, वीक एसिड होते हैं वाटर की कंपेयर। अल्कोहल वीक एसिड होते हैं वाटर की कंपेयर, क्योंकि इसमें इंडक्टिव प्लस आई इफेक्ट है। तो जब वीक एसिड का negative part strong conjugate base होता है, एलिमिनेशन टेक्स प्लेस, एल्कीन की फॉर्मेशन होगी। मतलब ये हमारा <coughs> अल्कोहलिक KOH है तो एक Cl हटेगा, साथ में H यहाँ पे और अनसैचुरेशन आ जाएगी। तो इस रिएक्शन को और क्या कहते हैं, डिहाइड्रोहेलोजनेशन ऑफ एल्काइल हैलाइड। तो ये रिएक्शन का ये बेटा इसका पा-, मतलब कि आंसर होगा, यहाँ पे एल्काइल हैलाइड होना चाहिए। एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन है, मान लीजिए सपोज that ये लिखा हुआ है, ये क्वेश्चन ना आए, मान लीजिए ऐसा आ जाए, ये भी अल्काइल हैलाइड है, ये भी अल्काइल हैलाइड है, और साथ में यहाँ पे लिखना, लिखा होना चाहिए क्या, अल्कोहलिक KOH। जब अल्कोहलिक KOH लिखा होगा तो एलिमिनेशन टेक्स प्लेस, हैलोजन तो लॉस होगा, ठीक है। अब चूंकि इस कार्बन में हाइड्रोजन नहीं, तो इन तीनों में से किसी से एक हाइड्रोजन लॉस होगा। मान लीजिए इससे लॉस हुआ तो यहाँ पे अनसैचुरेशन आ जाएगी, एल्कीन की फॉर्मेशन होगी। तो एल्कीन में क्या होता है, यहाँ डबल बॉन्ड है, ये ईथर बन रहा, ये एल्डिहाइड है, ये potassium, potassium salt of ethanol है। तो करेक्ट आंसर ये, तो नेचर क्या होना चाहिए, एल्काइल हैलाइड, और यहाँ पे अल्कोहलिक KOH होना चाहिए। तो एलिमिनेशन टेक्स प्लेस, मतलब एल्कीन की फॉर्मेशन होगी, उस रिएक्शन का नाम है, ठीक है, डिहाइड्रोहेलोजनेशन ऑफ एल्काइल हैलाइड। इस हैलाइड से एक हैलोजन हटे और इस, इस, इस कार्बन से नहीं, उसके जस्ट कार्बन से एक हाइड्रोजन, एल्कीन की फॉर्मेशन होगी। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है अगला question, Baeyer reagent use in the laboratory of, ये इसका क्वेश्चन ज्यादातर बा-, बार बार फेमस है, ठीक है। बेयर रीजेंट, बेयर रीजेंट होता है क्या, 1% अल्कलाइन KMnO4, 1% अल्कलाइन, अल्कलाइन KMnO4, इसका यूज डबल बॉन्ड जिसमें होता है एल्कीन के लिए यूज होता है, एल्कीन, एल्कीन के लिए, ठीक है, यूज होता है आइडेंटिफिकेशन। तो कह रहा है कि detection of glucose, detection of double bond, alkene में क्या होता है, डबल बॉन्ड होता है, क्या होता है। तो इसका आंसर बेटा ये आएगा कि बेयर रीजेंट्स, अभी हमने जस्ट अभी एक दो टर्न पहले हमने क्वेश्चन लिखाया था कि डबल बॉन्ड की आइडेंटिफिकेशन के लिए एक तो ओजोनोलाइसिस होना चाहिए, दूसरा बेयर रीजेंट होना चाहिए, तीसरा ब्रोमीन वाटर होना चाहिए। ये डबल बॉन्ड की आइडेंटिफिकेशन के लिए, detection of double bond, double bond की डिटेक्शन के लिए Baeyer reagent 1% alkaline KMnO4 solution Baeyer reagent कहलाता है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है अगला, नेक्स्ट है a metallic carbide on treatment with water gives colorless gas which burns readily in air, which gives precipitate with ammoniacal silver nitrate solution, gas evolve. कह रहा एक मेटेलिक, एक कह रहा है मेटेलिक कार्बाइड है, मेटेलिक कार्बाइड है, बहुत ही मतलब कि अच्छा सवाल है, जरा इसको ध्यान से देखना है। मेटेलिक कार्बाइड है, पहली बात तो मेटल के साथ कार्बन है, मेटल के साथ कार्बन है। अब ये नहीं मालूम कि कैसा कार्बन मतलब कैसा मेटल है, तो मेटेलिक कार्बन, मेटेलिक कार्बन कह रहा रिएक्ट कर रहा है वाटर से, वाटर से रिएक्शन कर रहा है, एक गैस बनेगी जिसमें कोई कलर नहीं होता है, जो कि एयर के साथ जल्दी से रिएक्शन करती है, और प्रिसिपिटेट किसका देगा, ammoniacal silver nitrate. Ammoniacal silver nitrate test के लिए वही होगा जिसमें ट्रिपल बॉन्ड होगा, और ट्रिपल बॉन्ड के साथ एसिडिक हाइड्रोजन होना चाहिए। तो कैल्शियम कार्बाइड अगर हम ये कह दें, कैल्शियम कार्बाइड, देखो इसका, इसका भी कॉन्सेप्ट है, वाटर से रिएक्शन करें तो ये मेटल है, मेटल का हाइड्रोक्साइड सी ए ओ एच का होल ट्वाइस प्लस इसका hydride C two H two, acetylene हो गई। एसिटिलीन में ट्रिपल बॉन्ड होता है और ये क्या होता है बेटा, एसिडिक हाइड्रोजन है, ये एसिडिक हाइड्रोजन है। अगर इसकी reaction ammoniacal silver nitrate A G N O three के एक्वस, मतलब कि अमोनिकल का मतलब अमोनिया का एक्वस सोल्यूशन से रिएक्शन कराएँगे तो H की जगह Ag आएगा, C triple bond C Ag और Ag। तो हमारा एसिटिलीन ये है, ये तो हमारा ये जो मेटल कार्बाइड है वो कैल्शियम कार्बाइड है। कैल्शियम कार्बाइड वाटर से रिएक्शन करता है तो एसिटिलीन गैस बनती है, और एसिटिलीन अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन करके सिल्वर एसिटिलाइड, ये जो कह रहा है अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट बनता है सोल्यूशन, वो ये है। तो कह रहा है वो गैस कौन सी है, तो गैस हमारी एसिटिलीन है। इसका आईयूपीएसी नेम एथाइन होता है। मान लीजिए एसिटिलीन ऑप्शन में ना होता, एथाइन होता तब भी सही है, एथल, एथाइलिन नहीं होगा क्योंकि एथाइलिन का फॉर्मूला ये होता है, ठीक है। तो ये तभी होगा जब एसिडिक हाइड्रोजन होंगे तो metal carbide, calcium carbide, okay. अब देखिए नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है, कह रहा इन द मॉलिक्यूल ऑफ, ये देखिए यहाँ ट्रिपल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड है, ठीक है। बहुत इंटरेस्टेड वाला ये कॉन्सेप्ट है, ठीक है। ये ज़्यादातर इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं, ये मतलब बहुत बड़े लेवल के नहीं होते हैं क्वेश्चन। तो कह रहा है कि in the molecule of C H triple bond C single bond C H double bond C H two, the hybridization of C single bond C. देखो सी सिंगल बॉन्ड सी ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, तो इस कार्बन में ट्रिपल बॉन्ड है तो उसका हाइब्रिडाइजेशन बेटा एस पी होता है। और ये जो डबल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड की बात कर रहा है, सिंगल बॉन्ड यही था, ये डबल बॉन्ड ये कार्बन है, ये डबल बॉन्ड से अटैच्ड है, तो इसका एस पी टू, तो क्या होगा एस पी एस पी टू, S P S P two इस वाले ऑप्शन मिल रहा है। इस कार्बन का एस पी टू, इसका एस पी, ट्रिपल बॉन्ड कहीं भी हो, वन टू थ्री, तो इसका एस पी और यहाँ सिंगल बॉन्ड है, ये डबल बॉन्ड है, मतलब पड़ोस में देखते हैं तो ये डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड कार्बन का एस पी टू, तो इसका आंसर ये होगा। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, अगला देखिए क्वेश्चन क्या है। The product form when acetylene is pass through red hot tube. Acetylene में कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड होता है। ये एसिटिलीन है, ये हमारी मतलब एसिटिलीन है जिसे कहते हैं एथाइन। एथाइन, ये हमारी एथाइन है सी टू एच टू, जिसे कहते हैं C H triple bond C H. इसमें तीन बॉन्ड होते हैं। अगर कभी भी यहाँ लिख दे रेड हॉट ट्यूब, ये लिखा हो, आर एच टी लिखा हो, R H T red hot tube लिखा हो, तो बेंजीन बन जाएगी। ट्राइमर लेंगे, तीन मोल लेंगे तो क्या बन जाएगा, सी सिक्स एच सिक्स जिसे कहते हैं बेंजीन। तो ये इसका ये ऑप्शन होगा। ध्यान रहे, अगर मान लीजिए ये होता <coughs> कि प्रोपाइन होती, मान लीजिए ये, ये ना होता, अभी इस बार जैसे जेई में क्वेश्चन था प्रोपाइन का पॉलीमराइजेशन, पॉलीमराइजेशन का मतलब यहाँ लिखा red hot tube, red hot tube. अब देखिए क्या होता है, यहाँ पे, यहाँ पे सी एच है, सी एच है, यहाँ पे क्या है, एच की जगह सी एच थ्री हो गया है। इसका मतलब है तीन सी एच थ्री, क्योंकि तीन मोल लेंगे तो तीन सी एच थ्री हमारे इस टाइप के बेंजीन से अटैच्ड हो जाएँगे। यहाँ पे सी एच थ्री होगा बेटा, यहाँ पे सी एच थ्री होगा, यहाँ पे सी एच थ्री, जिसे कहते हैं मेसेटिलीन। एसिटिलीन की रेड हॉट ट्यूब तो पॉलीमराइजेशन में बनेगा बेंजीन, लेकिन अगर कहीं प्रोपाइन हो जाए तो ये बन जाएगा वन थ्री फाइव ट्राई मिथाइल मतलब बेंजीन, या इसका एक और नाम है मेसिटिलीन, मेसेटिलीन बन जाएगा। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है, A hydrocarbon formula C six H ten absorb only one molecule of hydrogen upon catalytic hydrogenation, full stop है, upon osmosis the hydrocarbon yields। कह रहा है कि ये है, ये कह रहा है एक मॉलिक्यूल हाइड्रोजन को एब्जॉर्ब करता है। पहली बात तो ये किसका रिप्रेजेंटेशन है ये देखना है। ये हमारा, ये जो है किस चीज का रिप्रेजेंटेशन है, ये जो है ये फॉर्मूला किसको बिलोंग करता है, क्या C N H two N plus two को बिलोंग करता है, क्या C N H two N को बिलोंग करता है, क्या C N H two N minus two को बिलोंग करता है। पहले तो हमें ये देखना है ये किसको बिलोंग करेगा।
सी सिक्स एच टेन इसको तो बिलोंग नहीं करेगा क्योंकि एन की जगह हमने अगर सिक्स रखा तो सिक्स और ये ये ट्वेल्व और टू फोर्टीन हो गया, तो यहाँ टेन आ रहे हैं, यहाँ होगा नहीं, सिक्स है तो उसका जस्ट जस्ट डबल ट्वेल्व होगा। यहाँ पे रखेंगे सी सिक्स एच, ये देखिए ये हमारा क्या होगा, ट्वेल्व में से टू तो ये हमारा हो गया, ठीक है, टेन, तो इसको सेटिस्फाइड करता है। ये हमारा क्या है, ट्रिपल बॉन्ड होगा। ये एल्काइन है, ये एल्कीन है, डबल बॉन्ड, ये सिंगल बॉन्ड है, तो इसमें ट्रिपल बॉन्ड होगा। फिर कह रहा है, फिर कह रहा है एक मॉलिक्यूल हाइड्रोजन एब्जॉर्ब करेगा, तो सी सिक्स एच टेन अगर एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब करता है निकल की प्रेजेंस में, तो सी सिक्स और एच ट्वेल्व हो गया। अब कह रहा है उसका ओजोनोलिसिस करने पर ये बनेगा, ओजोनोलिसिस करने पर ये बनेगा। तो पहली बात तो ये एक चीज और बता दें आपको, एक चीज और बता दें, ये तो रिप्रेजेंट करेगा करेगा, ये तो हमारा रिप्रेजेंट करेगा। अब देखो टर्मिनल पे, टर्मिनल पे एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब यहाँ पे एल्डिहाइड है और यहाँ पे भी एल्डिहाइड है। दो एल्डिहाइड ग्रुप अगर एक ही कंपाउंड में है तो कंपाउंड साइक्लिक होगा, तो साइक्लोहेक्सीन होगी, साइक्लोहेक्सीन है। अगर इसका ओजोनोलिसिस किया जाए, अगर ओजोन से रिएक्शन कराई जाए, ठीक है, तो यहाँ पे सी एच है, ओजोन कहाँ पे, जहाँ डबल बॉन्ड होता है वहाँ पे रिएक्शन करता है। ये सभी पढ़ चुके हैं, ओजोनोलिसिस बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है, चार ही हो गए, और सी एच एक ऑक्सीजन इधर और सी एच ओ एक ऑक्सीजन ऐसे, एक यहाँ से अटैच होगा, यहाँ से क्लीवेज होगा बेटा, तो C H O, C H O हो गया, फिर सी एच टू, ये सी एच टू, एक सी एच टू ये, एक सी एच टू ये हो गया, एक ये हो गया सी एच टू, साथ में सी एच ओ, तो ये इसका मतलब साइक्लोहेक्सीन है, साइक्लोहेक्सीन ये सी ऑप्शन हो गया। ओके, आप देखिए नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है, कह रहा है poisonous gas lewisite is obtained by the reaction of, lewisite होती है जब एसिटिलीन की रिएक्शन आर्सेनिक ट्राइक्लोराइड से हो, आर्सेनिक ट्राइक्लोराइड से, ठीक है, ये हमारा ट्रिपल बॉन्ड है, और अगर इसकी रिएक्शन ये सेकंड वर्ल्ड वार में, अभी मतलब अभी तो खैर मतलब थर्ड वर्ल्ड, वर्ल्ड वार हो नहीं रहा, लेकिन यूक्रेन और रशिया के बीच लड़ाई चल रही है, ठीक है, तो ये कह रहे थे सेकंड जो वर्ल्ड वार में बेटा ये हमारी जो गैस ये सी रिएक्शन, ये आर्सेनिक एक तो पॉइजनस, पॉइजनस होता है C H, C S C L, double one C H और A S C L two, ये सेकंड वर्ल्ड वार में इस, इस गैस का जो विषैली पॉइजनस गैस होती है उसका यूज किया गया था। तो ये हमारी क्या होगा, जब ये रिएक्शन होगी triple bond arsenic trichloride, double bond में होता नहीं है, ठीक है, ट्रिपल बॉन्ड में है, लेकिन ये नहीं होना, ये, ये होना चाहिए, ठीक है, ये डबल बॉन्ड है, ठीक है, NOCl नहीं होना चाहिए, केवल ट्रिपल बॉन्ड में अगर इसकी रिएक्शन होती है तो पॉइजनस गैस बनती है। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इसका यूज होता, हुआ था, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है, the shape of methane, ethene and, uh, ethyne molecule are respectively. Shape of methane, methane, methane का पहली बात तो मीथेन का फॉर्मूला हमारा सी एच फोर होता है, ये सी एच फोर है, ठीक है। कार्बन की चारों वैलेंसी सिंगल बॉन्ड से हैं, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन होगा तो टेट्राहेड्रल इसे कहेंगे। ये डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है एल एथीन, एस पी टू है, ठीक है, ये एस पी टू है, ठीक है, तो ये ट्राइगोनल हो गया। और इसके बाद है ट्रिपल बॉन्ड एसिटिलीन है, एस पी होता है, एस पी अगर इसका है, ये एस पी है, ये एस पी, तो लीनियर होगा। तो लीनियर तो मतलब ये होता है टेट्राहेड्रल, लीनियर एंड प्लेनर, ठीक है, टेट्राहेड्रल, प्लेनर एंड लीनियर, ये वाला सही होगा क्योंकि पहला मीथेन है तो टेट्राहेड्रल, एथीन है तो planar means trigonal planar, ethyne है तो लीनियर, तो करेक्ट आंसर ये होगा। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट रिप्रेजेंटेशन देखिए क्या है, कह रहा है कि propyne is treated with dilute H two, बहुत बहुत फेमस क्वेश्चन है, ठीक है, जरा ध्यान से देखना। प्रोपाइन ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड की रिएक्शन किससे हो रही है? ट्रिपल बॉन्ड की रिएक्शन जहां लिखा हो H G S O four, H two S O four, ठीक है। पहले तो हम आपको बता दें ये प्रोपाइन है, प्रोपाइन, ये प्रोपाइन है, आइन होगा तो ट्रिपल बॉन्ड होगा। और यहाँ पे बेटा क्या लिखा हो, केवल या तो ये लिखा हो, कहीं कहीं ये लिखा जाता है, कहीं कहीं पूरा H G S O four, H two S O four लिखा जाए, एच प्लस आयन लिखा हो तो समझ लीजिए सल्फ्यूरिक एसिड है, H T, H G plus two लिखा हो तो मर-, <coughs> मर्क्यूरिक सल्फेट है। ये अगर लिखा हो और कुछ ना लिखा हो तो समझ लीजिए रिएक्शन वाटर से हो रही है, और वाटर से रिएक्शन हो रही है तो निगेटिव पोर्शन यहाँ पे ऐड कर दें, तब जब निगेटिव यहाँ पर ऐड करेंगे, ये ओ एच ई से कहते हैं इनॉलिक फॉर्म, ये इनॉल हुआ, ene means double bond, ol मैंने अल्कोहल, तो कीटो इनॉलिक टोटोमेरिज्म होगी, प्रोटॉन ट्रांसफर होगा, प्रोटॉन ट्रांसफर होगा तो बेटा कीटोन की फॉर्मेशन होगी, ये हमारे कीटोन की फॉर्मेशन होगी। तो एल्काइन, एल्काइन कोई भी हो, अच्छा ये ध्यान रहे कि मान लीजिए एल्काइन ये भी है, एल्काइन ये भी है, जरा ध्यान से देखिए बेटा जरा सब लोग, और ये लिखा हो साथ में एच जी प्लस टू और एच प्लस आयन हो, तो इस वाले में तो कहीं भी जोड़ दो, मान लीजिए एच इधर जोड़ दिया तो सी एच टू, फिर डबल वन सी एच और ओ एच इधर ये जोड़ दिया। अब हमने क्या किया, ये ईन माने डबल बॉन्ड, ऑल माने अल्कोहल। ये देखो बेटा, ene means double bond, al माने अल्कोहल, तो टॉटोमेरिज्म होगी, प्रोटॉन ट्रांसफर होकर के यहाँ आ जाएगा, तो ये हो जाएगा C H three C H double bond O, तो इथेनल बन गया। इसको छोड़कर यही एल्डिहाइड बनाएगा, बाकी कोई भी अल्काइन होगी, कोई भी अल्काइन तो कीटोन बनाती है, कीटोन। तो ये क्या हो गया, ठीक है, प्रोपेनोन, प्रोपेनोन डी ऑप्शन इसका करेक्ट है, ठीक है। तो <clears throat> ये हमारा ये बहुत फेमस रिएक्शन है, इसको देखना जरा ध्यान से पढ़ना है। अब देखिए, acetylene can be prepared from, acetylene means acetylene का पहले तो हमें फार्मूला मालूम होना चाहिए और उसका आईयूपीएसी नेम भी मालूम होना चाहिए। एसिटिलीन बेटा होती है C H triple one C H, ये एसिटिलीन है, वेल्डिंग गैस में इसका यूज होता है। एसिटिलीन को एथाइन भी कहते हैं, क्या कहेंगे, एथाइन। एसिटिलीन को क्या बोलेंगे, एथाइन। एथाइन उसका आईयूपीएसी नेम है। ये कह रहा किससे बनाई जाएगी, आपको पोटेशियम फ्यूमरेट के इलेक्ट्रोलिसिस से, कैल्शियम कार्बाइड से और एथाइलिन, <clears throat> एथिलीन ब्रोमाइड से और ठीक है सभी से। तो इनमें इसका आंसर बेटा क्या होगा, ऑल, सभी से होगा। क्यों? क्योंकि ये रिएक्शन कोल्बे है, ये वाली पोटेशियम फ्यूमरेट, पोटेशियम फ्यूमरेट का फॉर्मूला ये होता है, पोटेशियम फ्यूमरेट का फॉर्मूला ये है, ये पोटेशियम फ्यूमरेट है। अनसैचुरेशन, अनसैचुरेशन वाला कंपाउंड है पोटेशियम फ्यूमरेट। अब इलेक्ट्रोलिसिस अगर करेंगे पोटेशियम फ्यूमरेट का तो क्या होता है, इलेक्ट्रोलिसिस अगर करेंगे बिना ये वाटर की रिएक्शन नहीं होगी, तो क्या होता है, ये हमारा सी एच है, डबल वन सी एच है, फिर सी ओ, फिर यहाँ ऑक्साइड हो गया, इस पर चार्ज हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गए, ठीक है। फिर ये आपका ये मतलब ये बना इस टाइप का, इससे दो इलेक्ट्रॉन लॉस होंगे, यहाँ से क्लीवेज होगा, ठीक है, ये एक बॉन्ड और बन जाएगा, तो C H triple bond C H acetylene हो गई और टू सी ओ टू। अब कह रहा है कि मान लीजिए हमने कहा कि मान लीजिए क्वेश्चन बदल जाए कि पोटेशियम फ्यूमरेट का इलेक्ट्रोलाइसिस करने पे कितने गैस के मोल बनेंगे, तो गैसेस है। अब देखो पोटेशियम ये था टू के प्लस, ठीक है, प्लस दो इलेक्ट्रॉन ये लेगा, प्लस ट्वाइस एच टू, तो क्या हो जाएगा टू के ओ एच और हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन गैस तो हाइड्रोजन गैस हो गई, एसिटिलीन गैस हो गई, सी ओ टू गैस हो गया, तो दो एक तीन एक चार, ये पहले एक बार आ चुका है। अब ये कह रहे हैं पोटेशियम फ्यूमरेट से, ठीक है, एसिटिलीन गैस बनेगी। कैल्शियम कार्बोनेट अभी जस्ट हमने बताया है, इससे पहले क्वेश्चन, वाटर से रिएक्शन करेगा तो ये मेटल का हाइड्रोक्साइड सी ओ एच का होल ट्वाइस और plus C two H two acetylene इससे ही बनेगी। एथिलीन एथिलीन ब्रोमाइड, एथिलीन ब्रोमाइड होता है, आ, ये C H ethylene bromide C H two B R और ये भी C H two B R, यहाँ पे होना चाहिए alcoholic K H followed by sodamide, alcoholic K H followed by sodamide N N S two, तब भी बेटा क्या हो जाएगा, एल्काइन बनेगी। तो इसका करेक्ट आंसर ये होगा, सभी से एल्काइन की फॉर्मेशन होगी। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन का रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। अब कह रहा है acetylene is obtained by the electrolysis of, अभी हमने जस्ट बताया, सामने लिखा हुआ है, ठीक है। ये आपका पोटेशियम जो फ्यूमरेट है उससे फॉर्मेशन होगी, पोटेशियम फ्यूमरेट अभी जस्ट बताया है, पोटेशियम फ्यूमरेट। देखिए इसका ऑप्शन क्या क्या है, कह रहा है कि सोडियम सक्सीनेट, सोडियम सक्सीनेट का फॉर्मूला हमारा ये होता है बेटा, सोडियम सक्सीनेट का फॉर्मूला ये होता है। पहली बात तो जब बहुत प्रैक्टिस करेंगे तो फॉर्मूले तैयार होंगे, अदरवाइज फिर कुछ नहीं आएगा। ये सोडियम सक्सीनेट इससे बनेगी एथिलीन। पोटेशियम फ्यूमरेट अभी जस्ट हमने बताया डबल बॉन्ड है तो इसमें बन जाएगी एसेटिलीन, ये पोटेशियम फ्यूमरेट के इलेक्ट्रोलाइसिस से बन जाएगा, ठीक है, एसेटिलीन, ठीक है। तो ये हमारा पोटेशियम फ्यूमरेट अभी हमने बताया, ठीक है, और रिएक्शन का नाम क्या है, कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस है, तो इसका ये करेक्ट आंसर हो गया। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है, कह रहा है which which of the following is not formed by the reaction of Cl2 of Cl2 of CH4 in sunlight। कह रहा है कि अगर सनलाइट के प्रेजेंस में इसमें रिएक्शन हो रही है मीथेन में, तो कह रहा है कौन नहीं बनेगा, ठीक है। सनलाइट की रिएक्शन, पहली बात तो ये देखो ये है क्या, मीथेन है, मीथेन में सिंगल बॉन्ड होता है, अगर इसकी क्लोरीन से रिएक्शन होगी सनलाइट के प्रेजेंस में तो बेटा क्या होता है, एक एच हटेगा और ये फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन है, तो एक तो ये बनेगा, फिर क्लोरीन से करा सकते हैं तो C H two C L two एक ये बनेगा, फिर क्लोरीन से कराएं तो C S C L three chloroform बनेगा, अगर क्लोरीन से होगी रिएक्शन तो सी सी एल फोर। अब आपको देखना कौन नहीं बनेगा, ठीक है, ये बन रहा है, ठीक है, ये बन रहा है, ठीक है, और ये प्रोपेन अगर हम ये देखें ये बन गया, और अगर कह रहा है सोडियम डाल दें और ड्राई ईथर तो ईथेन बन जाएगी, ईथेन भी हो गया, तो ईथेन भी बन सकती है, लेकिन प्रोपेन ये नहीं बनेगी, ठीक है, ये नहीं होगी तो ये रॉन्ग हो गया, ये बनेगा, ठीक है, नॉट फॉर्म्ड, कहना ये नहीं बनेगा, बाकी ये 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 सब बन सकते हैं। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है, which gives methane when treated with water. Methane कह रहा है किससे बनेगा? एल्युमिनियम कार्बाइड वाटर से रिएक्शन करता है तो मीथेन की फॉर्मेशन होगी। कहीं देख लीजिए एल्युमिनियम कार्बाइड अगर लिखा हो तो, एल्युमिनियम कार्बाइड, एल्युमिनियम कार्बाइड ये लिखा है A L four C three. देखो सिलिकॉन कार्बाइड एस आई सी होता है, इसकी वैलेंसी फोर, इसकी भी वैलेंसी फोर, तो ये होगा नहीं। कैल्शियम कार्बाइड, मेटल कार्बाइड, अगर इसकी वाटर से रिएक्शन होगी तो एसिटिलीन बनेगी। एल्युमिनियम कार्बाइड हमारा ए एल फोर और सी थ्री, ठीक है, इसके अगर ट्वेल्व वाटर के मोल ले करके रिएक्शन कराएँ तो तीन मोल मीथेन बनेगा और ये एल्युमिनियम का हाइड्रोक्साइड बन जाएगा, ए एल ओ एच का whole thrice. Iron carbide, iron carbide F E और <coughs> आयरन का कार्बाइड, कार्बन की वैलेंसी यहाँ पे, मतलब चूंकि आयरन हमारा जो है वो दो तीन दोनों वैलेंसी शो करता है, कार्बन की जैसे चार हो गई और इसकी तीन हो गई, ठीक है, अगर दो करें तो एफ ई टू सी हो गया, इनका हाइड्रोलाइसिस नहीं होता है। तो इसके हाइड्रोलाइसिस से मीथेन, चूंकि मीथेन कह रहा है मीथेन सी एच फोर बनेगा, तो एल्युमिनियम कार्बाइड वाटर से रिएक्शन करता है तो मीथेन की फॉर्मेशन होगी। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है, कह रहा है the number of possible enantiomeric pairs that can be produced during the monochlorination of two methyl butane. Two methyl butane, पहले तो हमें फार्मूला मालूम होना चाहिए। इनांसियोमर्स का मतलब होता है मिरर इमेज, इनांसियोमर्स का मतलब मिरर इमेज। पहले तो आपको ये बता दें, जैसे ये लिखा है बेटा, ये सी से ओ एच है, ये एच है, यहाँ सी एच थ्री है और यहाँ पे सी ओ एच है। तो इनांसियोमर का मतलब होता है मिरर इमेज। मिरर इमेज उसी की होगी जब सेंट्रल कार्बन एटम कायरल हो। कायरल का मतलब एसिमेट्री हो, एसिमेट्री का मतलब इस कार्बन से ये और ये और ये और ये सब डिफरेंट हो, तो मिरर इमेज मिरर के सामने रखें तो ये कह रहा है इमेज इसकी बनेगी, मिरर के सामने रखें तो इसकी इमेज बनेगी, मतलब ये इसका ये ऑब्जेक्ट है, ये उसकी इमेज है, ठीक है। इन दोनों पेयर्स को कहेंगे इनांसियोमर, इनांसियोमर जिसको हिंदी में कहते हैं प्रतिबिंब रूप। तो पहली बात तो यहाँ पे वो है नहीं, कह रहा है टू मेथाइल ब्यूटेन है। पहले तो हम ये देखें टू मेथाइल ब्यूटेन, ब्यूट माने चार कार्बन, टू पे मेथाइल है, टू मेथाइल ब्यूटेन है, एक दो तीन तो एक हाइड्रोजन, एक दो तो दो हाइड्रोजन, एक है तो तीन हाइड्रोजन। ये एल्केन है, इसकी रिएक्शन क्लोरीन से हो रही है और मोनोक्लोरिनेशन मतलब एक बार सनलाइट के प्रेजेंस में। अब देखिए क्या होता है, यहाँ पे हाइड्रोजन वन डिग्री है, ये वन डिग्री हाइड्रोजन है, ये बेटा वन डिग्री हाइड्रोजन है, ये टू डिग्री हाइड्रोजन है और ये थ्री डिग्री हाइड्रोजन। तो थ्री डिग्री सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है, तो एच हटा के यहाँ सी एल ले आओ, ठीक है, थ्री डिग्री में एच हटा के सी एल लिखा। लेकिन बेटा देखो ये कायरल नहीं है, जैसे हमने कहा था इससे सभी डिफरेंट होना चाहिए, तो ये दोनों सेम हो गए, इसमें ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म नहीं होगी। फिर यहाँ पे लिखें टू डिग्री का, तो टू डिग्री में एक एच हटा के और वहाँ पे सी एल ले आवे, ठीक है, और ये लिख दिया ऐसा, ये लिखा। तो अब देखो इस कार्बन से ये और ये और ये और ये सारे डिफरेंट हैं और एक एसिमेट्रिक कार्बन है, तो उसके टू इनांसियोमर्स होंगे, तो आंसर बेटा टू इनांसियोमर्स होंगे, एक एक इसमें कायरल कार्बन बन रहा है। ओके, तो कंप्लीट हो गया है ना।